दोस्तों, आज मैं आप लोगों को सोया फ्राइड राइस बनाना सिखाऊंगी। ये बहुत ही स्वादिष्ट, हेल्दी और झटपट बनने वाली रेसिपी है। इसे आप बच्चों और बड़ों दोनों के टिफ़िन में आप दे सकती हैं। नमस्कार दोस्तों, Poonam Ki Jhatpat Rasoi में आपका स्वागत है। तो चलिए बनाना शुरू करते हैं सोया फ्राइड राइस। इसके लिए मैंने दो कप चावल को बॉईल किया है। आप चाहे तो इसे कुकर में भी बना सकते हैं। एक कप मैंने सोया बरी को बॉईल किया है। खड़े मसालों में जावित्री, लौंग, छोटी इलायची, बड़ी इलायची, तेज़पत्ता, दालचीनी को लिया है। एक बड़ा चम्मच लहसुन, अदरक और हरी मिर्च का पेस्ट लिया है। आधा कप टमाटो प्यूरे, आधा कप दही, एक छोटी चम्मच गरम मसाला, आधी छोटी चम्मच काली मिर्च, एक छोटी चम्मच हल्दी, एक छोटी चम्मच जीरा, दो छोटी चम्मच धनिया, आधा नींबू और दो मीडियम साइज़ का प्याज लंबाई में कटा, नमक स्वादानुसार, आधा कप हरा धनिया। तो चलिए बनाते हैं। इसके लिए सबसे पहले मैंने कढ़ाई में चार बड़ा चम्मच तेल को डाला है और अब मैं इसमें खड़े मसालों को डाल दूँगी। ये हमारा खड़ा मसाला जो है उसे हमें डाल देना है और थोड़ा चटकने के बाद इसे, ये देखिए चटकना शुरू हो चुका है और अब मैं इसमें कटा हुआ प्याज को डाल दूँगी और प्याज को हमें फ्राई करना है जब तक कि इसका कलर चेंज ना हो जाए। ये देखिए तीन से चार मिनट में ये बिल्कुल ब्राउन हो चुका है और अब मैं इसमें उबाला हुआ जो सोया बरी है उसे डाल दूँगी और इसे भी अच्छे से मिला लेना है। और इसमें अब हरी मिर्च, अदरक और लहसुन इसे मैंने डाल दिया है और इसे भी तीन से चार मिनट अच्छे से भूनना है। इसके कच्चापन को बिल्कुल हटा लेना है। और अब मैं इसमें ये जो हमारा सूखा मसाला है उसे मिला दूँगी और इसे भी दो से तीन मिनट भूनना है। नमक को भी डाल दिया है। ये देखिए ये हमारा भुन चुका है मसाला जो था। और अब बारी है टोमेटो प्यूरी की, इसे भी डाल देना है और इसे भी अच्छे तरीके से भूनना है ताकि टमाटर का कच्चापन दूर हो जाए।
और आधा जो नींबू था उसका रस निचोड़ कर इसमें डाल देना है और फिर से इसे मिला लेना है। और अब मैं आधा कप जो दही है उसे डाल दूँगी अच्छे से फेंट कर। देखिए, और दही को भी अच्छे से भून लेना है। इस तरीके से बराबर चलाते हुए दही को भी भून लेना है। ये देखिए दही भी भुन चुका है। और अब मैं इसमें ये जो हमारा बॉईल किया हुआ चावल है उसे मैं मिला दूँगी। ये मैंने दो कप चावल लिया है। ये देखिए अच्छे से मिला लेना है बिल्कुल। कितनी अच्छी इसकी खुशबू आ रही है और खाने में बेहद स्वादिष्ट लगता है। और हरा धनिया को भी इसमें मैंने डाल दिया है और हरा धनिया को भी मिला लेना है। ये देखिए, ये हमारा सोया फ्राइड राइस बनकर बिल्कुल तैयार है। बेहद स्वादिष्ट, हेल्दी और झटपट बनने वाली ये रेसिपी है। ये देखिए दोस्तों, तो आप इस रेसिपी को ज़रूर ट्राई करें, इसे बनाएं, खाएं और हमें बताएं कि आपको ये कैसा लगा। यदि आपको अच्छा लगे तो आप इसे लाइक और शेयर ज़रूर करें। और यदि अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो इसे सब्सक्राइब ज़रूर करें। Thanks for watching my video.